हेलो दोस्तों, ग्रिप्स मीडिया आपको नौलेज, साइंस और हेल्थ के वीडियोस के अलावा अभी आपको इंडेटेन्मेंट वीडियोस भी मिलेगा पहले हम लोग मूवी देखने जा सकते थे जब दोर होते थे पर अब वो दिन नहीं रहे इस कारएं बहुत लोग ऑन्लेन प्लाटफॉर्म्स को प्रिफर कर रहे हैं सारे नए मूवी भी आपको डिटी प्लाटफॉर्म्स में दो ही मैने के बाद रिलीस हो जा रहे हैं और कुछ तो डायरेक्ट भी रिलीस हो जा रहे हैं इसी दोरां लोगों को वेब सीरीज पर भी इंटरेस्ट मिल रहा है बहुत सारे नए स्टोरीज के साथ और हर एपिसोड में एक ट्विस्ट के साथ सबी व्यूर्स को अगले एपिसोड के लिए वेट करवा रहा है हम लोगे सब अपने ही गर के कमरे में अपनों के साथ फोन में या टीवी के दबारा देख पाने के कारण भी बहुत सारे लोग इनको प्रिफर कर रहे हैं ऐसे बहुत सारे शोस हो सकते हैं जो आप देखना चाहते हैं या आधा देख के टाइम नहीं मिलने के कारण छोर दे होंगे या शोस देख लिए पर फिर से पुरा देखने का टाइम नहीं मिल रहा होगा ऐसे सभी लोगों के लिए Grapes Media आपके लिए English Web Series का समरी देने वाला है हिंदी में So please subscribe to Grapes Media ये वीडियो में हम लोग मनी हैं इससे शुरू करने वाले हैं ये शीरिस पुरा प्रोफेसर का लिए ये वाले हैं प्रोफेसर के द्वारा प्लान किया गया रॉबरी के बारे में है प्रोफेसर के प्लान के द्वारा Royal Bank of Mint में जाके 240 करोर रुपे चोड़ी करके एक सीक्रेट टरनल द्वारा निकल जाना है इसके लिए प्रोफेसर उसके टीम को लेके 6 महिनों से एक बंगलो में ट्रेनिंग देता है ये रॉबरी के लिए प्रोफेसर तीम रूल लगाता है पहला रूल किसी को मारना नहीं है दूसरा रूल है कि कोई भी मेंबर अपना असली नाम का वेयोग नहीं करेगा और जो भी सिटी का नाम दिया गया ये ये यूज करेंगे तिसरा रूल ये है कि कोई भी मेंबर आपसी में बंदन नहीं रख सकते और अपने व्यक्तिगत विशिश का बात नहीं कर सकते है अपसी में प्रोफेसर ये टीम के साथ पांक में नहीं जाएगा और बाहर ही रहे के ये रॉबरी का हैट पॉलिस रखेल के साथ दोस्ती बनाएगा और पॉलिस से एक कदम आगे रहने का कोशिश करेगा पॉलिस के साथ होने वाले सभी नेगोशिशिंस प्रोफेसर ही बाहर से एक वोईस मॉडिलेशन के साथ करेगा हर एक टीम मेंबर को एक एक तास्क रहता है पहला कारक्टर बरलन है ये पुरा हैस का कमांडर है और बैंक के अंदर जाने के बाद जो भी बरलन बोलता है वोई वाकी सभी लोगों को भी करना पड़ेगा दूसरा कारक्टर नैरोबी है, फेक नोट्स की स्पेशलिस्ट है, बैंक के अंदर जाने के बाद नोट्स अभी प्रिंट करवाना नैरोबी का काम है, मॉस्को टनल्स का एक्सपर्ट है और बैंक से निकलने के लिए सीक्रेट टनल तक जाने वाला टनल बनाता है, अपने टीवी कैमेरास को हैक करके बाहर प्रोफेसर के कम्प्यूटर को कनेक करतेता है, ओसलो और हेलिसिंग की, ये दोनों टीम के बॉडी गार्ड है, टोकियो और डेनवर बैंक में बंद रखेगे होस्टेजेस को देखते हैं, ताकि कोई भागने का कोशिश नहीं करे, जब प् के पोलिस अंदर नहीं आ पाएंगे, सब का फोन्स लेके एक रूम में रख देते हैं, इससे कोई भी बाहर के लोगों इन से बात नहीं कर पाएगा, सबी होस्टेजेस को भी इनकी तरह ही रेड ड्रेस और मास्क पहनने बोलते हैं, सब को फेक गंस भी दिया जाता है, जिस सबी इक को बचाने की कोशिश करते रहता है, दूसरा कारक्टर है मोनिका, जो की बैंक मैनेजर की सेक्रेटरी है, तीसरा कारक्टर आलसन पारकर है, जो बैंक के म्यूजियम में स्कूल ट्रिप के लिए आएगी, आलसन यूके फॉरण एमबैसेडर की बेटी है, इस करण प बाहर के लोगों को बोल पाएगी कि बैंक में क्या हो रहा है, पर उससे पहले ही कैप्टन बेरलिन मोनिका को पकर लेता है, और डेनवर को मोनिका को मार देने बोलता है, अब डेनवर प्रोफिसर के रूल्स के वज़े से मार नहीं पाता, पर अपने ही कैप्टन को मना भी नहीं कर पाएगा पर डेनवर के इंसानियत के वज़े से वो उसको मार नहीं पाता और मोनिका को पैर पर शूट कर देता है इससे सब को लगेगा कि डेनवर ने मोनिका को मार दिया पर डेनवर उसको एक सीक्रिट सेफ में चुपा लेता है पर मॉसको को लगता है कि उसका बे को वहां जाके उसको सच बोलने वाला रहता है इस से पहले बांक मैनेजर रोमान डेनवर से गन ले लेता है और सभी को छोड़ देने बोलता है पर दूर से देखने वाली पुलिस को एक जैसे दिखने के वज़े से कौन होस्टेज है और कौन रॉबर समझ में नहीं आएगा उनको लगता है कि होस्टेजिस को ही मारने वाले हैं और इंस्पेक्टर रकेल स्नाइपर्स को शूट करने बोल देती है शूट करने के बाद पता चलता है कि पोलिस न बांक मैनेजर रोमान को ही शूट कर दिया अपने गलत फैसले से गुसा हुके रकेल पोलिस कैम से निकल आपस आयेगी और ये रॉबरी रोग पाएगी प्रोफिसर का नेक्स्ट मूव क्या होगा अभी ये सब जानने के लिए नेक्स पार्ट देखिए जैसे ही नेक्स पार्ट आने से आपको नोटिफिकेशन आने के लिए सब्सक्राइब कीजिए ग्रेप्स मीडिया का चैनल को य नेक्स पार्ट है